हेलो गाइस, आज हम एक sleeveless blouse cutting करेंगे। आगे पीछे दोनों डीप नेक है। डीप नेक की ब्लाउज किस तरह कटिंग करेंगे कि शोल्डर नहीं गिरेगा, और इसको जो है हम single dart में करेंगे। ये एक डार्ट पे कटिंग होगा, आर्मोल के डार्ट पे कटिंग करेंगे हम। इसको किस तरह से डायरेक्ट कटिंग किया जाता है चलो सीखते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे हम शोल्डर के लिए। तो शोल्डर है, यहीं से लेंथ लेंगे, डार्ट पॉइंट लेंगे, जो भी लेना है यहीं से लेंगे, ठीक है। तो देखिए एक निशान और हम सामने की तरफ फ्रंट की तरफ मार लेंगे। ये हमको सवा दो इंच के करीब मारना है। तो इस तरह से निशान मार के हम एक सीधा लाइन और आगे की तरफ हम कर लेंगे। ये फ्रंट का पार्ट है, आपको वहाँ से फ्रंट कटिंग करना है ब्लाउज का। तो आज मैं single dart का कटिंग करने जा रहा हूँ ब्लाउज, जो आर्मोल कटिंग होगा। तो किस तरीके से करता हूँ वो देख लीजिए। आप प्रिंसेस कट से भी करके आप कन्वर्ट करके बना सकते हो और इस तरीके से भी बना सकते हो। तो मैं तरीका अलग बता रहा हूँ, आपने जो आपको अगर करना है तो इस तरीके से आप कर सकते हो। प्रिंसेस कट ब्लाउज हो, डाट वाला ब्लाउज हो, उससे भी आप कर सकते हो, इससे भी आप कर सकते हो। तो ये मैं दूसरा तरीका आपको बता रहा हूँ। तो शोल्डर हमारा 15 है, तो हम एक इंच माइनस करके 14 के हिसाब से 7 इंच पे निशान लगाएंगे और आधा इंच डाउन करेंगे यहाँ पे, क्योंकि हमको थोड़ी दूर तक ही डाउन करना है। पौने दो इंच का, डेढ़ इंच का ही हम स्टेप रखेंगे, ज़्यादा चौड़ा नहीं रखेंगे। sleeveless blouse बना रहे हैं तो आप स्लीव वाला ही बना सकते हैं, यहाँ पे स्लीव वाला भी आप कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं। सिर्फ आर्मोल को थोड़ा छोटा कटिंग करना पड़ेगा तो हो जाएगा। मैं थोड़ा आर्मोल बड़ा कटिंग करूँगा, जो मेजरमेंट है उससे थोड़ा बड़ा कटिंग करूँगा तो स्लीवलेस हो जाएगा। तो देखिए हम यहाँ पे सेवन इंच पे जो हमने ऊपर लिया था शोल्डर का, वही सेवन इंच का हम लेके नीचे और सीधा एक मार्किंग कर देंगे। तो हम यहाँ पे आर्मोल निकालेंगे, तो आर्मोल के लिए हम मार्किंग कर रहे हैं। तो इतना लंबा मैंने क्यों किया है वो देखिए किस तरह से मैं बताता हूँ आपको। तो देखिए हमको यहाँ पे कम से कम साढ़े पाँच पौने छः छः इंच पे लगा लेंगे। तो आपको जितने पे लगाना है लगा सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा ये डाट वाला कटिंग कर रहा हूँ, तो डाट थोड़ा मैं नीचे दूंगा ताकि वो आर्मोल के अंदर ज़्यादा दिखाई ना दे, एकदम से नीचे की तरफ पार्ट में कटिंग करूँगा। तो इसलिए जो है अभी लेंथ हम थोड़ा ऊपर लेके जाएंगे, क्योंकि जब हम डाउन शोल्डर कटिंग करते हैं तो ये नेक हमारा जो है इधर से कम हो जाता है, मतलब शोल्डर कम हो जाता है। तो उस हिसाब से आपको नाप ऊपर से लेना है, ठीक है। तो इस तरह से साढ़े दस पे हम निशान लगाएंगे। तो स्लीवलेस में या जो भी हो आपका जो लो नेक का होता है इसीलिए गिरता है शोल्डर कि यहाँ पे डाट पॉइंट एक्स्ट्रा हो जाता है, ठीक है। तो देखिए हमने सवा तीन इंच पे निशान लगाया है। तो आप सोचोगे कि ये तो ज़्यादा होना चाहिए, इतने चेस्ट के हिसाब से ज़्यादा कम क्यों कर रहे हैं। तो ये तरीका थोड़ा अलग है, इस हिसाब से मैं कम पे कर रहा हूँ। तो सवा तीन पे किया हूँ, आपको अभी पता चल जाएगा कि सवा तीन पे क्यों किया हूँ, जबकि पौने चार इंच पे होना चाहिए। हम ट्रेन से डिवाइडेड करते हैं चेस्ट को, तो पौने चार इंच होना चाहिए, लेकिन मैंने सवा तीन पे लगाया है। अब इस तरह हम नेक नापेंगे, यहाँ से नाप सकते हैं और वहाँ से भी नाप सकते हैं, जहाँ से हमारा तीन इंच का ब्रॉडिंग नेक होता है, ठीक है। तो वहाँ से नापेंगे थोड़ा कम होगा, यहाँ से नापेंगे थोड़ा ज़्यादा होगा। तो हमने यहाँ से ही मेजरमेंट लिया है, तो यहीं से लेना है हमको, ठीक है। तो यहाँ से हमने नाइन इंच पे करके एक स्लोप देके हमने ये कर लिया है। इस तरह का सेप पट्टी से आप कर सकते हो, अपने आप भी अपने हाथ से भी लगा सकते हो। इस तरह से देखिए मैं छः इंच पे एक निशान लगाऊंगा, छः इंच पे निशान लगा के और यहाँ पे हम वो करेंगे, लाइन लगाएंगे। तो किस तरह से ये क्यों किया गया है अभी आपको कटिंग में पता चल जाएगा। तो इस तरह से एक मार्किंग कर लो आप। अगर कम ज़्यादा करना है तो मैं वो आपको अलग साइज़ के लिए अलग बताऊंगा, लेकिन ये इस तरीके से आपको कर लेना है, ठीक है। अब देखिए लेंथ हमको कहाँ से नापना है, यहाँ से, और जो हमारा सेंटर का लाइन है वहाँ पे लेंथ नापना है, जो हमने सवा दो इंच का लगाया था, जो फ्रंट पट्टी की तरफ लगाया है मैंने। तो यहाँ पे हम साढ़े पंद्रह पे निशान लगाएंगे। तो आप ये सोचोगे कि ये क्रॉस लाइन क्यों लगा रहे हैं, तो ये थोड़ा हमारा कटिंग जब होगा तो ये खुद ही क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमको क्रॉस कटिंग पे ही ये बताना है कि किस तरह से कटिंग होता है। और हमको चार सवा चार इंच पे निशान लगाना है, जो हम डाट इसमें से माइनस करेंगे, डाट हमको जितना लगाना है उतना लगा सकते हैं। आप कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो, आपके साइज़ के ऊपर से है। तो मैं देखिए डाट के लिए मैं चार इंच लगाने वाला हूँ, तो सवा चार इंच तक लगा लूँगा, लेकिन मैं चार पे ही कर दिया ही। आप सवा चार जितना डाट लगाना है उतना यहाँ पे निशान लगा सकते हो, ठीक है। उतना नीचे उतार के निशान लगाना है। तो इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पे निशान अब वेस्ट का नापूंगा। तो वेस्ट देखिए मैं कितना तिरछा नाप रहा हूँ, क्यों नाप रहा हूँ, तो यहाँ से नापना है तो यहाँ से नापो, आगे लेके जाना है तो आगे से ले, आगे से ही चलो हम करके देखते हैं। तो यहाँ पे थर्टी वन हमारा है, तो पौने आठ पे हम निशान लगा लेंगे। तो पौने आठ पे हम निशान लगा लेंगे तो ये हमारा वेस्ट है। और यहाँ पे हमको राउंड करके थोड़ा शेप देना है, स्ट्रेट नहीं देना है। अगर राउंड देंगे तो ही ये कमर पे बैठेगा। ये कमर है, इसमें बिल्कुल डाट नहीं आएगा, ये बिना डाट का मैं कटिंग कर रहा हूँ। और स्ट्रेट आप काटोगे तो बैठेगा नहीं, तो आपको राउंड लेना है। तो इतना राउंड मुझे लिए कम लग रहा है, तो थोड़ा सा और राउंड हल्का बढ़ा के ले लूँगा मैं। तो इस तरीके से देखिए शेप देके हाथ से मैं थोड़ा राउंड को ज़्यादा कर ले रहा हूँ। तो इस तरीके से आप अगर कर लेते हो तो ये कमर पे जाके बराबर बैठेगा। और फिर भी अगर इस तरह पेपर कटिंग कर लो, आपके पास डमी है, बिठा के चेक कर लो कि बैठता है या नहीं बैठता है। अगर नहीं बैठता है तो आप इधर उधर छेड़छाड़ कर सकते हो। आप अगर उस तरह नहीं जमता है तो इस तरह से थोड़ा सा शेप दे के कर सकते हो। तो आपके ऊपर है किस तरह का देना है। तो इसको कट मार देते हैं आपके हिसाब से। अगर ये जमता है इस तरह का शेप तो इस तरह से कर सकते हो। अभी हम आर्मोल के लिए जो क्रॉस फ्रंट होता है उसके लिए हम सीधा पौना इंच कम कर रहे हैं वहाँ पे, और नीचे वाले निशान पे पाव इंच अंदर कर लेंगे और इस तरह से निशान को मिला देंगे। जो पौने छह इंच पे मैंने निशान लगाया था, तो उस निशान पे लाके पाव इंच अंदर करके और यहाँ पे एक निशान लगा देना है। तो इस तरह से आर्मोल का शेप मैं दे रहा हूँ, ठीक है। तो आर्मोल ये अभी छोटा है, अभी हम एक डाट देंगे, डाट के बाद फिर आर्मोल देंगे हम। तो यहाँ से क्या करना है, अभी डाट को कंप्लीट कर लेना है। तो डाट यहाँ से लेके हम ये जो बस्ट पॉइंट है वहाँ से लेके और इस आर्मोल के पॉइंट पे लाके सीधा मिला देंगे। डाट मारने में आप शेप वाला देना, लेकिन अभी मैं स्ट्रेट मार के दिखा रहा हूँ आपको। जब आप कटिंग करोगे तो यहाँ पे शेप वाला कटिंग करना है, डाट मारना है, और जितना यहाँ लेंथ है उतना ही इस तरफ घुमा लेंगे। और हम डाट जो है सवा चार साढ़े चार इंच का देंगे, क्योंकि साइज के हिसाब से थोड़ा बड़ा देंगे तो बेहतर रहेगा। तो इस तरीके से देखिए मैं साढ़े चार इंच के करीब करके निशान लगा लिया। अब यहाँ पे भी हमारा ये मिला देंगे तो ये डाट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये हम आर्मोल का डाट दे रहे हैं, तो आर्मोल है ये, ठीक है। तो इस तरीके से आप करके आर्मोल का डाट निकाल सकते हो। तो इस तरीके से निकालोगे तो ये नया एक सीधा निशान लगाना है यहाँ पे, और यहाँ पे भी हमको आर्मोल का आधा जो पार्ट वहाँ बचा है थोड़ा सा वो हमको यहाँ देना है। तो थोड़ा सा ऐसे करके हल्का सा शेप देके हमको इस तरह से बाहर निकाल के शेप को देना है। तो थोड़ा अंदर भी कर सकते हैं, हल्का सा इस तरह से देना है। थोड़ा सा हम बाद में चेक कर लेंगे, जैसे कि हम जब वो डार्ट को क्लोज करेंगे तो वहाँ हम चेक करेंगे कि बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अगर इस तरह से आपको अगर कुछ गड़बड़ दिख रहा है तो कोई बात नहीं है, बाद में हम इसको सही करने वाले हैं। तो इस तरीके से ये साइड है हमारा, तो इस तरीके से साइड हो जाएगा हमारा। तो ये साइड है और नीचे वो आपने देखा राउंड वाला, वो नीचे का अपना बॉटम है, बॉटम मतलब वेस्ट का लाइन है। इस तरह से हम एक सीधा लाइन देंगे। ये फ्रंट का ये फ्रंट है हमारा, फ्रंट का मतलब सेंटर पार्ट है, जहाँ अगर फ्रंट ओपन करेंगे तो हुक आई होता है, वो पार्ट है, ठीक है। इसको स्ट्रेट नहीं देना है, इस तरह से राउंड करके देना है। राउंड करके देंगे, अगर वहाँ पॉइंट बनता है नीचे तो उसको पॉइंट को सुधार लेंगे हम, अगर पॉइंट बन रहा है तो उसको सही कर लेंगे। तो इस तरीके से वहाँ पॉइंट तो दिख रहा है, लेकिन हम उसको चेक करेंगे बाद में कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इस तरह हम आर्मोल नापेंगे, जितना है उतना आना चाहिए। तो देखिए थोड़ा ज़्यादा आ रहा है तो हम स्लीवलेस में थोड़ा ज़्यादा ही रखते हैं। और इस तरीके से हल्का सा अभी थोड़ा और कम कर लेते हैं ताकि अच्छे तरीके से आर्मोल जो है चिपक के बैठे, ठीक है। तो इस तरीके से हम साइड को हम सही कर ले रहे हैं। तो ऊपर से हमने अपर चेस्ट पे भी थोड़ा कम कर दिया और हम आर्मोल भी कम हो गया। तो इस तरीके से हमारा ये देखिए फर्मा ड्रॉफ्टिंग हो गया है, ये इसी तरह का होगा। अब हम नाप के देखेंगे कि किस तरह से हमारा बस्ट का नाप है। तो बस्ट हम जहाँ पे हम ले आए तो बस्ट को नाप रहे हैं हम, ठीक है। तो देखिए कितना आया है, सवा दस के करीब आया है, ठीक है। तो इस तरीके से सवा दस पे हम एक लिख लेते हैं, वहाँ पे लिख के आपको बता देते हैं कि कितना आया। फ्रंट में जाके कम हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रंट में जाके कम से कम डेढ़ इंच तक कम हो जाएगा। तो हम देखेंगे कि कितना कम होता है। तो ये सवा दस है और ये अपर चेस्ट नापेंगे हम, तो अपर चेस्ट यहाँ पे जाएगा, ये डाट के हिसाब से ऐसे उठा के इस तरह करेंगे रखेंगे तो ये बराबर यहाँ पे आ गया। तो देखिए नाइन इंच पे आ रहा है, तो नाइन इंच पे आ रहा है, यानी कि नौ चौका छत्तीस इंच होता है। तो नाइन से वो करेंगे तो अठारह इंच होता है, तो इसको फोर करेंगे तो ये थर्टी सिक्स होता है। तो अपर चेस्ट हमारा आ गया है बराबर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। तो इस तरीके से करेंगे तो एकदम परफेक्ट आएगा। और ये हमारा ये थर्टी वन वेस्ट है, तो इस तरह के थर्टी वन का ही हिसाब किताब रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, क्योंकि यहाँ पे डाट कोई नहीं देने वाले हैं। तो थर्टी वन रहेगा, फुल फुल ऑल राउंड जो है वेस्ट है थर्टी वन रहेगा। तो इस तरीके से करके हम कर लेंगे, बैग में डाट देंगे, आगे नहीं देना है कुछ भी, ठीक है। तो इस तरीके से ये नेक लाइन है नाइन इंच पे। तो मैं सब लिख लिख के आपको दिखा दे रहा हूँ कि आपको बराबर ये समझ में आए कि मैं क्या चीज़ कहाँ से नापा हूँ, ठीक है। ये लेंथ है जो फिफ्टीन इंच आ रहा है, देखिए यहाँ से भी नापेंगे तो आ रहा है और वहाँ से भी नापेंगे तो आ रहा है। तो fifteen inch, fifteen and half inch आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको कर लेना है। ये हमारा पूरा ड्राफ्टिंग हो गया है। अब हम इसको कटिंग कर देंगे। तो कटिंग करके फिर बैक कटिंग करके आपको दिखाएंगे कि किस तरह से हो रहा है। तो ये कटिंग करने का तरीका ये अलग है। आप देखो किस तरह से मैंने कटिंग किया है।
ये वो प्रिंसेस कट से भी आप कन्वर्ट करके बना सकते हो और डार्ट वाले से भी कर सकते हो, लेकिन मैं बिल्कुल आसान तरीका आपको बता रहा हूँ कि जल्दी किस तरह से होता है वो मैं बता रहा हूँ। नहीं तो आप क्या करोगे, पहले प्रिंसेस कट काटोगे, फिर उसमें कन्वर्ट करोगे, फिर उसमें बहुत सारे पेपर कटिंग करके ट्राई करोगे तो उसमें बहुत टाइम जाता है। और इस तरह से आप डार्ट वाला भी करोगे तो पूरा ब्लाउज का फर्मा कटिंग करके आपको करना पड़ेगा। लेकिन मैं क्या डायरेक्ट आप कटिंग आपको बताता हूँ कि जल्दी से जल्दी आप कर सको। तो इस तरीके का मैं देखिए इस तरह से आर्मोल रख के सेट करके दिखा रहा हूँ कि आर्मोल ज़रा भी छोटा बड़ा है या कुछ भी शेप में प्रॉब्लम है तो आप यहीं पे एक सुधार कर सकते हो डार्ट को क्लोज करके। तो देखिए डार्ट क्लोज करके भी मैं दिखा रहा हूँ आपको कि किस तरह का दिख रहा है। तो देखिए कैसा हो गया अभी, ठीक है। तो इस तरीके से कटिंग करके देखिए कितना बेहतरीन उठा हुआ है। तो इस तरीके से आप करोगे तो एकदम बेहतरीन आएगा। तो ये अलग है, क्रॉस कट में भी आप कटिंग कर सकते हो इसको। तो क्रॉस में बनाना है तो नेक का लाइन जो है वो स्ट्रेट खड़ा रखना है, अब बाकी पूरे ब्लाउज को आप क्रॉस कर दो तो एकदम ही बेहतरीन ब्लाउज बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो हमने शोल्डर लिया था सर वो, वो उसको छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए और यहाँ पे साढ़े पाँच पे स्लीवलेस है तो पाँच इंच पे निशान लगाएंगे, क्योंकि ये लो नेक है, बारह इंच कटिंग करने वाले हैं तो पाँच इंच हमको रखना है और पाँच इंच फिक्स रखना है, वो एकदम रेडी है, उसमें से कोई मार्जिन वार्जिन नहीं निकालना है, दबाव नहीं छोड़ना है हमको, क्योंकि ये फिक्स है पाँच इंच। अगर दबाव रख के कटिंग करना है तो आप ये कटिंग करके और फिर भी मार्जिन इधर उधर रख के जो भी करना है कर लेना, लेकिन ये हमारा पाँच इंच फिक्स होना चाहिए, अगर ट्वेल्व इंच अगर हमारा नेक है तो, ठीक है। तो इस तरह बैक का नेक अगर लो है तो इस तरह करना है। तो पेपर रख के ऐसा बिठा के देख लेंगे और पॉइंट को, नेक के पॉइंट को हम मैच करेंगे पेपर पे और यहाँ पे शोल्डर मैच करेंगे तो बराबर हो गया। अभी जहाँ पे आता है वहाँ से हमको आर्मोल निकालना है। तो आर्मोल देखो किस तरह निकालना है। देखिए डाट हमने कहाँ निकाला है, यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, पौने नौ इंच पे हम यहाँ पे निशान लगाएंगे, यानी कि जो हमारा अपर चेस्ट है उससे पाव इंच कम करके निशान लगाएंगे, क्योंकि बैक टाइट होना चाहिए तभी अच्छा बैठेगा। आप देख लो यहाँ पे मैंने डाट का पॉइंट रखा है, वहाँ पे कितना अंदर की तरफ आया है। तो इस तरीके से रख के ये आर्मोल का लेंथ हमारा निकल गया, ठीक है। तो इस तरह के आर्मोल का लेंथ निकल गया और साइड भी हम यहीं से चालू करेंगे, अपर चेस्ट का भी हमारा लाइन आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरह से एक सीधा लाइन लगा लेंगे, सीधा ही लगाना है, ज़्यादा बाहर की तरफ नहीं आना है, बाहर आओगे लूज आएगा। तो इस तरीके से करना है, क्योंकि ये भागेगा शोल्डर, और भागने के बाद में जब लो नेक रहता है तो भागता है, तो भागता है तो सीधा शोल्डर के बाहर चला जाता है। तो वो आपको ध्यान रखना है कि ज़्यादा नहीं वो राउंड उस तरफ लेना है, ठीक है। तो इस तरह से स्ट्रेट लेके हल्का सा ऐसा राउंड करके सेव कर लेना है। अब क्या करेंगे, हम साइड निकालेंगे तो हम क्या करेंगे कि उसको फिर से वो फ्रंट के पार्ट को रख के और उसका लेंथ निकाल लेंगे, जहाँ पे हमारा आता है लेंथ वहाँ पे ये बैक का लेंथ हम निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये साइड है और ये साइड पे रखेंगे, इस तरह से मैच कर लेंगे। मैच करने के बाद में निशान लगा देंगे। फिर हम वहाँ पे वेस्ट को नापेंगे और वेस्ट से एक्स्ट्रा होके डाट का जो हिस्सा होता है वो एक्स्ट्रा बढ़ा लेंगे और बढ़ाने के बाद में हम वहाँ पे कटिंग कर देंगे। तो इस तरह से लाइन कर लेंगे, दो लाइन, क्योंकि हमको क्लोज करके डाट के लिए वो जो भी शेप देना है वो देना पड़ता है। तो आप देखो किस तरह से मैं देता हूँ, उस तरीके से देना है। तो थर्टी वन है तो पौने आठ पे निशान लगा के पौना इंच एक इंच जो भी आपको डाट देना है आप दे सकते हो। इसमें वो नहीं रहता है कि एक इंच ही देना है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है।
तो अगर ज़्यादा फ़र्क है वेस्ट में और चेस्ट में तो आप दे सकते हो ज़्यादा। तो इसमें एक इंच तक चलता है, इस तरीके से आपको देना है और इस तरह से वी नेक का शेप दे देना है। तो वी नेक का शेप इस तरह से बराबर जिस तरह से आपको चाहिए उस तरह का दे सकते हो, आपके ऊपर है। स्ट्रेट देना है, थोड़ा सा राउंड वाला देना है या किस तरह का शेप देना है आपकी मर्जी है। इस तरह देने के बाद में कटिंग कर लेना है मार, मार्किंग पे ही। मार्किंग कटिंग करके हम उसको क्लोज करके देखेंगे। तो इस तरीके से कटिंग करोगे आपको एकदम परफेक्ट आएगा। ये बिना झंझट का है, तुरंत हो जाता है। ये बहुत ही जल्दी ब्लाउज कटता है, इसमें कोई लेट लेट नहीं होता है। तो आप इस तरह के कोई भी फर्मे काटने हो, किस तरह करना हो, तो पूरा फर्मा जो है कटिंग करके कोई मतलब नहीं है। बहुत ही जल्दी काम होता है, वो काम करना चाहिए। तो मैं तो जल्दी वाला आपको बताता हूँ, ईजी तरीका बताता हूँ। मेरा कटिंग बताने का मतलब है ईजी, मैं खास ईजी पे ध्यान देता हूँ। अगर आपको ये अगर मेरा अच्छा लगता है तो अच्छी बात है, लेकिन इजी तरीका तो एकदम पक्का है कि इजी है ये। इजी इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आप लोग बहुत ही इसमें सोचते हो और करते हो तो टाइम जाता है, तो इसलिए मैं आसान तरीका बताने की कोशिश करता हूँ। तो इस तरीके से मेरे आसान तरीकों को अपनाओ और अच्छे से अच्छा बनाओ ब्लाउज। ये शोल्डर गिरना नहीं गिरना, ये नहीं गिरेगा। आप तरीके से काटोगे, तरीके से बनाओगे, नहीं गिरता है शोल्डर, ऐसा नहीं है। मैं एक वीडियो में अपने क्लिप दिखा दूंगा आपको कि किस तरह से मैं बनाता हूँ और किस तरह से मेरा शोल्डर नहीं गिरता, और शोल्डर भी नहीं गिरता है, वो कोई कैसा भी हो नहीं गिरेगा। तो मैं एक क्लिप डालने वाला हूँ, मैं कुछ दिनों में डालूंगा। मेरे पास बहुत सारे क्लिप हैं मेरे बनाए हुए कपड़ों के, लेकिन मैं डालता नहीं हूँ कि आप लोग सोचोगे ऐसा ऐसा काम करते हैं और वीडियो बना रहे हैं। तो वीडियो बनाना कि इसका अलग मेरा मकसद है बनाने का, वो मैं किसी वीडियो में बताऊंगा कि मैं क्यों वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ, उसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ कि जो मैं काम कर रहा हूँ उसमें किस तरह से ग्रो होगा, उस काम के लिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ। तो मैं वो काम बताऊँगा आपको कि किस काम के लिए बना रहा हूँ। ये देखिए मेरा ये कटिंग कटिंग का तरीका पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर करो।
तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।